Hi friends, welcome to English Study Point. Friends, today here in this particular video lecture, I am going to discuss with you background of Dalit literature. सबसे पहले हम बात करेंगे कि दलित लिटरेचर है क्या। दलित लिटरेचर एक इस तरीके की राइटिंग का जॉनरा है जिसमें जो है दलित्स जो है अपनी लाइफ के बारे में बताते हैं एंड ना केवल वो अपनी खुद की लाइफ के बारे में बताते हैं, वो बाकी सारे दलित्स के हॉररफुल पेनफुल एक्सपीरियंसेस, उनके सॉरोज़ और साथ ही साथ जो है उन्हें इस सोसाइटी में रहकर जो है क्या-क्या प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ी, कितने तरीके से जो है उन्होंने अलग-अलग स्फेयर में रहकर जो है इनजस्टिस को फेस किया, डिस्क्रिमिनेशन को फेस किया। सो ये सभी जो है एक पर्टिकुलर लिटरेचर में डिस्क्राइब किया जाता है जिसका नाम है Dalit literature. It is a literature written by Dalits on their own life, कि ये एक इस टाइप की लिटरेचर है जिसमें जो है दलित्स जो है अपनी लाइफ के बारे में बताते हैं। न केवल जो है इस पर्टिकुलर लिटरेचर को जो है सिर्फ दलित्स ही बताते हैं, नॉन दलित्स भी जो है बाकी सारे यानी दूसरे दलित्स की सफरिंग्स को ऑब्जर्व करके जो है नॉन दलित्स भी जो है इस पर्टिकुलर लिटरेचर को लिखा करते हैं। Then Dalit literature has given rise to a new trend in Marathi literature, कि दलित लिटरेचर की वजह से जो है मराठी लिटरेचर में जो है एक नया ट्रेंड शुरू हुआ एंड उस ट्रेंड का नाम पड़ा मराठी दलित लिटरेचर। Then अब बात करते हैं कि इस दलित लिटरेचर की जो है कैसे इमरजेंस हुई। तो कॉज ये था कि उन्हें जो है हर तरीके के स्फेयर, भले ही वो रिलीजियस हो, पॉलिटिकल हो, सोशल हो, इकोनॉमिक हो, इन सभी स्फेयर्स में जो है उन्हें एक्सक्लूड किया जाता था। उन्हें जो है इक्वल स्टेटस ऑफ अपॉर्चुनिटी नहीं दी जाती थी। अगर रिली-, रिलीजियस स्फेयर में हम देखें तो उन्हें जो है, अ, टेम्पल्स में जो है, अ, एंट्री नहीं दी जाती थी, उन्हें परमिट नहीं किया जाता था। और पॉलिटिकल स्फेयर में देखा जाए तो उन्हें जो है अपने आप को रिप्रेजेंट करने की, अ, जो है परमिशन नहीं दी जाती थी। और इकोनॉमिक स्फेयर में देखा जाए तो उन्हें जो है उस टाइप की जॉब्स जो है जो वो एक्सपेक्ट किया करते थे, यानी जो जितने भी दलित्स जो, अ, काफ़ी ज़्यादा एजुकेटेड होते थे तो उन्हें जो है उस टाइप की जॉब्स जो है वो नहीं दी जाती थी। उन्हें जो है, अ, अ, लो इनकम वाली जॉब्स जो है वो अलॉट की जाती थी। और साथ ही साथ जो है अगर सोशल स्फेयर में देखा जाए तो सोशल स्फेयर में देखा जाए तो उन, उनके लिए जो है एक सेपरेट कम्युनिटीज़ जो है वो बना दी गई थी एंड बेसिक एमिनिटीज़ भी जो थी वो जो है उनको जो है उस हिसाब से नहीं दी जाती थी। अगर पानी की बात आती है तो उनके लिए जो है, अ, अलग से जो है वाटर फैसिलिटी जो है अवेल करवाई जाती थी। वो जो है कॉमन लोगों की जगह में जाकर जो है पानी नहीं पी सकते थे। और साथ ही साथ ये भी देखा गया कि जो स्कूल्स कॉलेजेस होते थे वो भी जो है दलित्स के लिए सेपरेट जो है बनाए जाते थे, तो वो जो है उन बच्चों के साथ नहीं पढ़ सकते थे जो, अ, बच्चे जो है हाई स्टेटस ऑफ सोसाइटी से बिलोंग किया करते थे।
तो इन सभी स्पेयर्स में जो है उन्हें एक्सक्लूड किया जाता था। इन सभी स्पेयर्स में जो है उन्हें टॉर्चर फेस करना पड़ा, उन्हें इनजस्टिस फेस करना पड़ा, डिस्क्रिमिनेशन फेस करना पड़ा। तो इन्हीं सारे एक्सपीरियंसेस को जो है दलित्स ने जो है एक लिटरेचर के थ्रू जो है बताने की कोशिश करी, जिसका नाम पड़ा दलित लिटरेचर, जिसमें उन्होंने जो है अपने एक्सपीरियंसेस को शेयर किया लोगों के साथ एंड जो है अपने कॉजेज़ को जो है लाइमलाइट में लेकर आए। एंड इस टाइप की लिटरेचर का जो है इमरजेंस इसलिए हुआ ताकि वो जो है अपने राइट्स के लिए लड़ सके, उन्हें भी वो राइट्स जो है दी जानी चाहिए जो कि बाकी सारे नॉर्मल सिटीजन्स को जो है दी जाती है। Then then अब हम बात करते हैं कि शरण कुमार लिम्बाले जो है दलित लिटरेचर को किस तरीके से डिफ़ाइन करते हैं। वो बोलते हैं कि दलित लिटरेचर जो है एक तरीके की एजिटेशन फॉर्म है, जिसमें वो क्या करते हैं, जो जि, जितने भी अपने एक्सपीरियंसेस हैं, यानी जितने भी अपने हॉररफुल पेनफुल एक्सपीरियंसेस हैं, उन्हें वो जो है इस लिटरेचर में जो है लिखा करते हैं। तो वो एक तरीके से जो है एजिटेट कर रहे हैं, यानी पैसिव वे से जो है वो एजिटेट कर रहे हैं अपने एक्सपीरियंसेस को एक लिटरेचर के अंदर शेयर करके, ताकि वो जो है बाकी सारे कॉमन मासेस को अवेयर कर सके कि उन्हें जो है कित, कितने सारे स्पेयर्स में जो है उन्हें डिस्क्रिमिनेशन फेस करना पड़ रहा है। Then it centres the common man who has been oppressed for thousands of the years, यानी ये पर्टिकुलर काइंड ऑफ लिटरेचर जो है उन लोगों के अराउंड जो है रिवॉल्व करती है, उन कॉमन मैन के अराउंड जो है रिवॉल्व करती है जिन्हें जो है बहुत सालों से जो है ऑप्रेस किया जा रहा है। Then the Hindu caste system has divided Indian society into caste, कि हमारे हिंदू कास्ट सिस्टम ने जो है आ, इस इंडियन सोसाइटी को जो है अलग अलग कास्ट में डिवाइड कर दिया है, जैसे क्षत्रिया, शूद्रा, वैश्या, ब्राह्मण। सो इन कास्ट सिस्टम में जो है हमें डिवाइड कर दिया गया है। There are not only division of caste, कि हमने जो है इस चीज़ को देखा कि सिर्फ और सिर्फ जो है हमारी इस हिंदू कास्ट सिस्टम ने कास्ट को ही डिवाइड नहीं किया, बल्कि जो है कंपार्टमेंट्स को, वाटर टाइट कंपार्टमेंट्स का यहाँ पर ये मतलब है कि लोगों के लिए जो है अलग-अलग तरीके के कंपार्टमेंट्स जो है वो क्रिएट कर दिए गए हैं और उन्हें जो है वहीं से जो है अपनी बेसिक एमिनिटीज़ को पूरा करना है। यानी उन शूद्रास के लिए या फिर दलित्स के लिए जो है अलग कम्युनिटी का क्रिएशन हुआ, वहीं पर जो है उनके लिए जो है वाटर कंपार्टमेंट्स को जो है इस्टेब्लिश किया गया एंड उन्हें जो है रिस्ट्रिक्ट कर दिया गया कि तुम्हें जो है यहीं केवल यहीं से जो है अपनी एमिनिटीज़, बेसिक एमिनिटीज़ को जो है फुलफ़िल करना है और कम्युनिटीज़ में जाकर जो है ये जो है अपनी बेसिक एमिनिटीज़ को फुलफ़िल नहीं कर सकते। तो इस तरीके से जो है इन्हें रिस्ट्रिक्ट कर दिया गया। Then one who take birth in one's caste should live in one's caste, कि जो भी जो है जिसका एक कास्ट में जो है जन्म हुआ है तो उसे जो है उसी कास्ट में रहना पड़ेगा, उसे उसी कास्ट में रहकर जो है खाना पड़ेगा और जो है ड्रिंक करना पड़ेगा।
तो यहाँ पर कहने से ये मतलब है कि जिसका जो है जिस कास्ट में जो है जो जन्मा है तो उसे जो है उस कास्ट का होकर ही रहना पड़ेगा एंड उसे जो है उसी कास्ट की कम्युनिटी में रहकर जो है वहीं का पानी पीना पड़ेगा और वहीं का खाना खाना पड़ेगा। Then this is a caste of tyranny कि ये क्या है, ये एक तरीके की, यानी दलित जो है एक ऐसी कास्ट समझी गई है कि दलित कास्ट जो है एक ऐसी कास्ट है जो कि कहीं ना कहीं जो है टायरनी सॉर्ट ऑफ क्रिएट करती है। Dalit literature wants to destroy this inhuman caste system and इस दलित लिटरेचर को क्रिएट करके जो है सारे दलित्स क्या करना चाहते हैं, इस इनह्यूमन कास्ट सिस्टम को डिस्ट्रॉय कर देना चाहते हैं, जिसने जो है लोगों को डिवाइड कर दिया है, लोगों की जो है थिंकिंग को ईविल बना दिया है। Which enslaved not only Dalits, कि इसके थ्रू क्या हुआ, दलित्स को जो है एंसलेव कर दिया गया और साथ ही साथ जो है साथ ही साथ जो है अगर पॉलिटिकली देखा जाए तो कहीं ना कहीं हमारे डेमोक्रेटिक कंट्री को भी जो है कास्ट सिस्टम ने एंसलेव करके रख दिया है एंड लोगों के माइंड्स को जो है बिल्कुल इविल बना दिया है, लोगों की थिंकिंग को जो है इविल बना दिया है। Then our nation is politically free, कि कहा जाता है कि कहने को हमारा नेशन जो है वो डेमोक्रेटिक है but socially it is still in slavery. और अगर देखा जाए तो लोग जो है, भले ही हमारी कंट्री जो है डेमोक्रेटिक हो बट लोग जो है चीज़ जो है किसी और ही चीज़ को जो है वो फॉलो करते हैं, यानी वो जो है अभी भी जो है कास्ट सिस्टम में जो है विश्वास रखते हैं और साथ ही साथ जो है जो उनसे जो है बिलो स्टेटस के होते हैं उनसे वो हमेशा जो है डिस्क्रिमिनेट किया करते हैं हर एक स्फीयर में, भले ही वो सोशल हो, पॉलिटिकल हो, इकोनॉमिक हो। Dalit literature is the struggle for total revolution. So Dalit literature जो है एक तरीके की लड़ाई है जिसके थ्रू जो है टोटल रेवोल्यूशन लाने की जो है कोशिश की जा रही है, यानी दलित्स जो है अपनी तरफ से जो है इनिशिएटिव ले रहे हैं कि वो जो है इस टाइप की लिटरेचर को क्रिएट करके जो है एक तरीके से जो है सोसाइटी में रेवोल्यूशन लेकर आए, जिससे क्या हो कि लोगों की जो है थिंकिंग में जो है चेंजेस आ सके एंड साथ ही साथ जो है लोगों को जो है उनको देखने का, दलित्स को देखने का जो पर्सपेक्टिव हो वो जो है चेंज हो पाए। And it is the declaration of human rights. साथ ही साथ जो है दलित लिटरेचर के थ्रू जो है न केवल लोग जो है अपने एक्सपीरियंसेस को जो है शेयर करते हैं, बल्कि वो जो है अपने एक्सपीरियंसेस को बताकर जो है अपने राइट्स के लिए भी डिमांड करते हैं, यानी वो उन कॉजेज़ को बताकर जो है उन कॉजेज़ अपनी सफरिंग्स को बताकर जो है अब वो जो है सभी से यानी गवर्नमेंट से डिमांड करते हैं कि हमें जो है हमें भी जो है हम भी जो है नॉर्मल ह्यूमन बींग्स हैं, हमें जो है एनिमल्स की तरह जो है ट्रीट नहीं किया जाए, हमें भी जो है इक्वल अपॉर्चुनिटी दी जाए और हर एक स्फीयर में जो है हमें इक्वल समझा जाए, भले ही वो पॉलिटिकल हो, सोशल हो, इकोनॉमिक हो, रिलीजियस हो। Then.
अब बात आती है कि एम एन वानखेड़े जो है दलित लिटरेचर को किस तरीके से डिफाइन करते हैं। Dalit literature considers man as its nucleus, कि दलित लिटरेचर में जो है मैन को जो है न्यूक्लियस समझा गया है, सेंट्रल पार्ट समझा गया है। It becomes one with the joys, कि यानी कि इस लिटरेचर में जो है बहुत सारे दलित्स के एक्सपीरियंसेस को शेयर किया गया है, इसी सेंस में लिखा गया है it becomes one with the joys, यानी इसमें जो है, अ, दलित्स के, अ, यानी जो लोग दल, अ, दलित हैं उनके जॉयज़ को जो है शेयर किया गया है, उनके सॉरोज़ को यानी उनके सॉरोज़ को भी शेयर किया गया है। And takes it forward to सम्यक यानी टोटल रेवोल्यूशन, यानी इसके थ्रू जो है टोटल रेवोल्यूशन जो है इस सोसाइटी में लेकर आने की जो है डिमांड की गई है। यानी इस टाइप की लिटरेचर को क्रिएट करके यानी अपने इश्यूज़ को, अपने इनजस्टिसेस को, अपने, अ, साथ हो रहे टॉर्चर्स को वो हाईलाइट करके जो है कहीं ना कहीं वो किसी ना किसी चीज़ की जो है डिमांड कर रहे हैं। Then it preaches a group of human beings that form society, यानी ये जो है दलित लिटरेचर जो है कहीं ना कहीं जो है उन लोगों को प्रीच कर रही है, यानी सीख देने की कोशिश कर रही है। A group of human beings that forms society, यानी जो लोग जो है सोसाइटी को फॉर्म करते हैं, यानी, अ, इस सोसाइटी को जो है जो हाई स्ट्रेटा ऑफ सोसाइटी से बिलोंग करने वाले लोग हैं वो जो है मेनली जो है उन्होंने जो है इस पर्टिकुलर सोसाइटी को, हमारी सोसाइटी को जो है डोमिनेट करके रखा है। तो उन्हें जो है ये इस टाइप की लिटरेचर का जॉनरा जो है उन लोगों को प्रीच करता है। इट कंसीडर्स मैन नोबल, यानी इस पर्टिकुलर सोसाइटी में जो है, सॉरी, इस पर्टिकुलर लिटरेचर में जो है, अ, ह्यूमन बींग्स को, कॉमन मैन को जो है नोबल समझा गया है, अच्छा समझा गया है। दलित जो है अपने बारे में बता रहे हैं कि हम, हम भी जो है ह्यूमन बींग हैं, हम एनिमल्स नहीं हैं, जिस तरीके से लोग जो है हमसे वाइल्डली जो है बिहेव करते हैं, हमसे बारबेरिक तरीके से जो है, अ, पेश आते हैं। Then Dalit literature has spread love and enmity among human beings, कि दलित लिटरेचर ने जो है लोगों के बीच में जो है प्यार जो है वो स्प्रेड करने की कोशिश की है और सेम टाइम पर जो है एनमिटी भी, अ, जो है स्प्रेड करने की कोशिश की है। एनमिटी यहाँ पर हेट्रेड का मतलब है, हेट्रेड इसलिए क्योंकि जो है दलित जब अपने बारे में जो है लिखना शुरू कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं वो जो है अपनी फीलिंग्स को ओपनली जो है लिखने की कोशिश कर रहे हैं, जिसकी वजह से जो है जो हाई क्लास ऑफ सोसाइटी को जो है उसमें जो है अपना विक्टिम बनाया जा रहा है। मैं इस चीज़ को फिर से रिपीट करना चाहूँगी कि दलित लिटरेचर में जो है दलित्स अपने इश्यूज़ को जो है शेयर कर रहे हैं और कहीं ना कहीं उन, अ, इश्यूज़ को बताकर वो जो है कहीं ना कहीं जो है डायरेक्टली वो जो है हाई क्लास ऑफ सोसाइटी से बिलोंग करने वाले लोगों को अटैक कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं, अ, दलित लिटरेचर की वजह से जो है एनमिटी भी क्रिएट हुई है, हेट्रेड भी क्रिएट हुआ है। Then देन अब बात करते हैं कि बाबू राव बागुल जो है किस तरीके से जो है दलित लिटरेचर को डिफाइन करते हैं। Dalit literature is in inimical, यानी दलित लिटरेचर जो है वो अनटचेबिलिटी के अगेंस्ट है, स्लेवरी के अगेंस्ट है, इनइक्वालिटी के अगेंस्ट है और साथ ही साथ लोगों को पेन देने के अगेंस्ट है। Please remember this. And साथ ही साथ जो है बाबू राव बागुल जो है वो इस चीज़ को हाईलाइट करते हैं कि जब तक इस सोसाइटी में अनटचेबिलिटी रहेगी, स्लेवरी जैसी ये सोशल इनइक्वालिटीज़ जो है रहेंगी, यानी ऐसे, अ, सोशल इविल्स जो है प्रिवेलेंट रहेंगे हमारी सोसाइटी में, तब तक जो है इस, अ, ये दलित लिटरेचर जो है एग्जिस्ट करती रहेगी। Dalit literature is that literature which advocates human liberation, कि दलित लिटरेचर जो है इ-, इस लिटरेचर में जो है ओपनली जो है दलित्स जो है अपने इश्यूज़ को जो है शेयर कर रहे हैं। तो ये क्या है, वो एडवोकेट कर रहे हैं, वो डिमांड कर रहे हैं कि उन्हें जो है हर तरीके के जो है रिस्ट्रिक्शन से जो है लिबरेट कर दिया जाए। और साथ ही साथ जो है कहीं ना कहीं इसमें जो है ह्यूमन बींग्स जो है स्ट्रगल कर रहे हैं, ओपनली जो है रिवोल्ट कर रहे हैं अथॉरिटीज़ के अगेंस्ट। तो कहीं ना कहीं इस पर्टिकुलर जब वो ओपनली जब जो है वो शेयर कर रहे हैं अपनी बातों को, तो कहीं ना कहीं जो है इसमें जो है उनकी जीत हो रही है, क्योंकि वो जो है उस चीज़ को कह पा रहे हैं जो, जो कि उन्होंने अब तक जो है सप्रेस करके रखी थी, दबा कर रखी थी। And oppresses staunchly the supremacy of lineage, और साथ ही साथ जो है, अ, इसमें जो है उन्होंने क्या-क्या बताया है कि उन्होंने जो है सुप्रीमेसी बताई है अपनी लीनिएज की, कि हमारा जो ओरिजिन है तो वो जो है सुप्रीम है, यानी हमें जो है एज अ लो स्ट्रेटा से है, यानी लोग जो है हमें, अ, बहुत गलत समझते हैं, तो लोगों को जो है हमें गलत नहीं समझना चाहिए। हमारा ओरिजिन जो है वो बहुत सुप्रीम है, हमारी रेस सुप्रीम है और हमारी कास्ट सुप्रीम है। देन, देन अब जो है दलित लिटरेचर को जो है नरहर कुरुंदकर जो है किस तरीके से डिफाइन करते हैं। A tendency is being expressed in literature that every man should get freedom, कि इस पर्टिकुलर लिटरेचर में जो है ये बताया गया है कि हर एक इंडिविजुअल को जो है ह्यूमन बींग्स को जो है फ्रीडम दी जानी चाहिए, उन्हें रिस्पेक्ट किया जाना चाहिए और जो है उन्हें प्रोटेक्ट कर, यानी उनकी राइट्स की जो है प्रोटेक्शन की जो है उन्हें अश्योरिटी दी जानी चाहिए। Then according to Yashwant Manohar Dalit literature, यानी दल, अ, यशवंत मनोहर के अकॉर्डिंग जो है दलित लिटरेचर का क्या मतलब है। Dalit literature is the expression of the neglected hearts, यानी दलित लिटरेचर जो है एक तरीके का सेल्फ एक्सप्रेशन है उन लोगों का जिन्हें जो है, उन दलित्स का जिन्हें जो है नेग्लेक्ट किया गया है। And brains whose stomach and minds have kept hungry, uh, hungry by culture, यानी, यानी इस सोसाइटल कल्चर ने, यानी हमारी सोसाइटी के कल्चर ने जो है उनके स्टमक और माइंड को जो है बिल्कुल हंग्री कर दिया था, क्योंकि स्टमक को जो है इसलिए हंग्री कर दिया था क्योंकि उन्हें जो है उस, वो जो है अपनी बेसिक एम्यूनिटीज़ को जो है इस सोसाइटी का पार्ट बनकर भी वो जो है पूरा ना कर पाए। और साथ ही साथ जो है उनके माइंड्स को भी जो है हंग्री कर दिया था, क्योंकि उन्हें जो है इन सोसाइटी के लोगों से जो है वो सेटिस्फेक्शन नहीं मिल पाया था जो इन्हें मिलना चाहिए था, यानी पॉलिटिकल स्फीयर में भी, सोशल स्फीयर में भी एंड साथ ही साथ इकोनॉमिक स्फीयर में भी। In the warm of this literature and embryo of human centred, बताया जाता है कि इस दलित लिटरेचर की, अ, एक वॉर्म है, यानी बहुत अच्छा, अच्छी एनालॉजी के साथ जो है यशवंत मनोहर जो है दलित लिटरेचर को डिफाइन कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि इस पर्टिकुलर लिटरेचर की वॉर्म में जो है एक एम्ब्रायो है जो कि केवल सिर्फ और सिर्फ ह्यूमन सेंटर्ड है, जिसमें ह्यूमंस जो है, दलित्स जो है एज अ विक्टिम बनकर जो है ओपनली जो है अपनी बात को कह पा रहे हैं, अपने इमोशंस को जो है लिख कर बता पा रहे हैं और ला-, लाइमलाइट में लेकर आ, आ पा रहे हैं। Civilized age is growing with stormy determination, यानी ये जो एज है ये सिविलाइज्ड लोगों की एज है जिसमें क्या हो रहा है, लोग जो है ग्रो कर रहे हैं वो भी स्टॉर्मी डिटर्मिनेशन के साथ, यानी वो डिटरमाइन है अपनी राइट्स के लड़ने के लिए। Thus it is the literature of victims, यानी दलित लिटरेचर क्या है, एक ऐसी लिटरेचर है जिसमें जो है जो, जो लोग जो है जिन्हें विक्टिम बनाया गया है वो क्या कर रहे हैं, अपनी इमोशंस को इस पर्टिकुलर लिटरेचर को लिखकर जो है एक्सप्रेस कर पा रहे हैं। एंड वरना system. Then Dalit literature is not the literature written only by the Dalits, कि बताया जाता है कि दलित लिटरेचर को ना केवल सिर्फ और सिर्फ दलित्स ही लिखते हैं बल्कि नॉन दलित्स भी जो है ऐसी टाइप की लिटरेचर को लिखते हैं। नॉन दलित्स जो है जब वो दलित्स के एक्सपीरियंसेस से जो है जो भी, अ, जो कुछ भी ऑब्जर्व करते हैं तो वो जो है एक तरीके की लिटरेचर फॉर्म कर देते हैं, जो कि being a Dalit and possessing Dalit consciousness are two different things. कि बताया जाता है कि दलित होना और साथ ही साथ जो है दलित लोगों के प्रति सिंपथी रखना, ये दोनों बहुत डिफरेंट चीज़ें हैं। तो इससे जो है इस लाइन को लिखकर जो है मेरा बताने का मतलब ये था कि दलित्स जो, दलित लिटरेचर जो है ना केवल दलित्स द्वारा लिखी जाती बल्कि नॉन दलित्स भी जो है इस टाइप की लिटरे-, लिटरेचर को जो है लिखा करते हैं, वो भी बाकी सारे दलित्स के पेनफुल, अ, एक्सपीरियंसेस को ऑब्जर्व करके वो जो है इस टाइप की लिटरेचर को क्रिएट किया करते हैं। The literature created by means of this consciousness and, uh, about Dalit and their life is Dalit literature. कि बताया जाता है कि जो, अ, लि-, अ, जो लिटरेचर जिसमें जो है दलित्स के प्रति जो है सिंपैथी रखी जाए और उनकी लाइफ के बारे में डिस्क्राइब किया जाए, वो भी एक तरीके से दलित लिटरेचर है। दलित लिटरेचर जो है 5 डिफरेंट टाइप्स के जॉनरास में डिवाइडेड है। सबसे पहला prose, then poetry, then short story, then drama, then autobiography. Through these genres Dalit literature takes its shape as a part of Dalit movement. इन्हीं जॉनरास से जो है दलित लिटरेचर की जो है ने जो है एक शेप ली और साथ ही साथ जो है दलित लिटरेचर ही एक मूवमेंट का पार्ट बन गई, जिसका एम क्या था, सोशल रिकंस्ट्रक्शन करना, यानी सोसाइटी को फिर से रिकंस्ट्रक्ट करना, सोसाइटी की सोच को बदल देना और साथ ही साथ जो है एक न्यू मैन का जो है को जो है क्रिएट करना, यानी नए लोगों को जो है, यानी नए मैन, यहाँ पे न्यू मैन का यहाँ पर ये मतलब है कि लोगों की सोच बदल कर जो है एक ह्यूमन बीइंग को जो है नया बना देना, उसकी सोच को चेंज करके उनकी वैल्यूज़ जो है बदल कर जो है उनके अंदर न्यू वैल्यूज़ को इनकलकेट करना और साथ ही साथ जो है एक नए कल्चर की शुरुआत करना, क्रिएट करना। देन, देन फ्रेंड्स इसी के साथ ये लेक्चर ओवर होता है। And friends please don't forget to like, share, comment and subscribe. Hope this lecture will help you in your UGC NET English literature exams. Thanks friends for watching.